आजादी का अमृत महोत्सव।
आजादी का सफर आकाशवाणी के संग।
आज ही के दिन अठारह में लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक पर राजद्रोह के आरोप लगाए गए थे। आरोप थे कि उन्होंने अपने मराठी अखबार केसरी में ब्रिटिश शासन की आलोचना की थी। ये भारत के राजनीतिक इतिहास में महत्वपूर्ण पल था क्योंकि इसने राजनीतिक मुकदमों के व्यापक परिदृश्य में असहमति को आपराधिक रूप दे दिया था। तिलक पर दो लेख प्रकाशित करने का आरोप था। इनमें एक कविता थी शिवाजी के उद्गार और दूसरी जून अठारह में शिवाजी महोत्सव के बारे में अहस्ताक्षरित रिपोर्ट थी जो तिलक ने लिखी थी।
अठारह में चापेकर बंधुओं ने दो अंग्रेज अधिकारियों को गोली मार दी। इनमें एक पूना के कलेक्टर रैंड थे, जिन्हें प्लेग से निपटने के उपायों की जिम्मेदारी सौंपी गई थी, और दूसरा युवा सैन्य अधिकारी था। इस घटना ने यूरोपीय लोगों में और भारत की ब्रिटिश सरकार में गहरा रोष पैदा कर दिया। ये कहा गया कि दो अधिकारियों की हत्या तिलक के भड़काऊ भाषणों और लेखों का प्रत्यक्ष परिणाम थी।
केसरी में छपे दो लेखों की सरकारी पक्ष द्वारा संकीर्ण कानूनी व्याख्या केवल असंतोष की भावनाएं भड़काने तक सीमित थी। छह दिन की मुकदमेबाजी के बाद ज्यूरी ने तिलक को दोषी ठहराया और उन्हें 18 महीने के कारावास की सजा सुनाई। ऐसा तीसरी बार हुआ था जब तिलक को अंग्रेजों ने राजद्रोह कानून के तहत जेल भेजा।